आज की सिंपल सी वेज थाली में है rajma, jeera rice, mix veg salad और पापड़। तो ये है मेरी सिंपल सी वेज थाली।
Hello everyone, welcome back to Deepa Ke Vyanjan channel. आज मैं बनाने वाली हूँ Rajma. तो Rajma की रेसिपी मैं अपने अनुसार आप लोग के साथ शेयर करूँगी। कुकिंग का जो मेरा फेवरेट पार्ट है वो है चॉपिंग। तो चलिए चॉपिंग से शुरू करते हैं। तो अक्सर Rajma को उबाल के बनाते हैं, पर आज मैं जो Rajma बनाऊंगी बिना उबाले बनाऊंगी और बस पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाती है।
तो सारी सब्जियों को मैंने पहले वॉश कर लिया है और इसे स्ट्रेनर में रखा है ताकि जो सब्जियों का पानी एक्स्ट्रा है वो निकल जाए। अब चॉपिंग स्टार्ट करते हैं। तो चॉपिंग स्टार्ट मैंने किया है प्याज कटिंग से। Rajma बनाने का सबका तरीका बिल्कुल अलग होता है और मसाले भी करीब-करीब अलग-अलग ही यूज़ किए जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर प्लेट तैयार किया है। इसमें है दो बारीक कटा हुआ प्याज, दो टमाटर, एक इंच अदरक, एक हरी मिर्च और 10 से 12 कलियाँ लहसुन की। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग तीखे के अनुसार इसमें लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। यदि आपको तीखा और स्पाइसी Rajma पसंद हो तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर या लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। एक कप Kashmiri rajma को मैंने रात भर के लिए पानी में भिगो के रखा है। सुबह इसका पानी मैंने निकाल दिया है और इसे वॉश करके साइड में रखा है। अब मैं मसालों का पेस्ट तैयार कर रही हूँ। तो मैंने इसे बिना पानी के ही पीस कर तैयार किया है। तो Rajma को मैं बनाऊंगी प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पर प्रेशर कुकर को मैंने गर्म होने के लिए चूल्हे पर रख दिया है। प्रेशर कुकर गर्म हो गया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच Mustard oil और दो बड़े चम्मच Ghee. Rajma में आप Ghee या बटर ऐड कीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब मैं इसमें तड़का ऐड कर रही हूँ। तो मैंने लिया है एक छोटी इलायची, एक लौंग, एक बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी और आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच Kasuri methi, साथ में एक चुटकी hing. तड़के को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। अब इसमें डाल दें बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी थोड़ी देर ट्रांसलूसेंट होने तक भून लें। अब मैं इसमें ऐड करूंगी भिगोया हुआ Rajma. Rajma के साथ मैंने इसमें नमक ऐड किया है स्वाद अनुसार। सबको अच्छी तरह से मिक्स किया है। नमक डालने से प्याज गल जाएगा और Rajma में भी काफ़ी अच्छा नमक आएगा। इधर मसालों का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। मसाला पीसने से पहले स्विच भी ऑन करना होता है, तो मैं भूल गई थी। यहाँ पर मसालों का पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। इसमें कुछ मसालों का पाउडर भी ऐड करूंगी। बीच-बीच में आप Rajma को एक बार चेक कर लें। अब इसमें डाल दें मसालों में डेढ़ छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और यहीं पर आप लाल मिर्च पाउडर भी एक चम्मच ऐड कर सकते हैं। मसालों में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इसे साइड में रखा है।
Rajma और प्याज भी इधर भून गया था तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मसालों का पेस्ट। मिक्सी जार में थोड़ा सा मैंने पानी डालकर मसालों को अच्छी तरह से धोकर इसमें डाल दिया है। मसालों को वेस्ट नहीं करना है। अब मसालों को अच्छी तरह से Rajma के साथ भूनेंगे। बीच बीच में मैंने ढक्कन लगा दिया है। वापस से ढक्कन हटाकर एक बार मसालों को चेक किया है। गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है। मसालों को लो फ्लेम पर बिल्कुल पेशेंस के साथ भुने। जितना अच्छा मसाला भुनेगा, उतना ही स्वाद Rajma में आएगा। मसाला भुन गया था, अब मैं इसमें डाल रही हूँ गर्म पानी। तो ग्रेवी के अनुसार आप इसमें गर्म पानी ऐड करें। इसमें थोड़ा सा जो पानी है, उसकी क्वांटिटी मैंने बढ़ाई है, क्योंकि Rajma कच्चा है तो इसमें हम चार से पाँच सीटी या छः से सात सीटी भी लगा सकते हैं। ग्रेवी के अनुसार पानी डालने के बाद अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर दें। सीटी लगा दें और गैस का फ्लेम लो कर दें। प्रेशर कुकर में टोटल छः से सात सीटी पहले लगाएँ, यदि कच्चा रहे तो इसमें फिर चार से पाँच सीटी लगा दें। तो Rajma की क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है। अब मैं इसके साथ बना रही हूँ Jeera rice. तो कढ़ाई को गर्म करके मैंने इसमें डाला है दो बड़े चम्मच घी। अब तड़के में मैंने डाला है एक चक्री फूल, एक चम्मच जीरा और आधा छोटी चम्मच मैंने डाला है साबुत काली मिर्च। काली मिर्च आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तड़के को अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद मैंने इसमें डाला है धोया हुआ बासमती चावल। तो एक कप बासमती चावल को मैंने आधा घंटा पहले पानी से धोकर रख दिया था स्ट्रेनर में, ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। चावल को भूनते समय अब इसमें डाल दें आधी छोटी चम्मच नमक और इसे थोड़ी देर चलाते हुए अच्छी तरह से भून लें। यहाँ पर पहला सीटी कंप्लीट हो गया था। साथ ही साथ मैं Jeera rice भी बना रही हूँ। तो यहाँ पर चावल को मैंने करीब दो से तीन मिनट अच्छी तरह से चलाते हुए भुना है और यहाँ पर मैं आप लोग को दिखा रही हूँ। चावल के जो दाने हैं बिल्कुल खरे खरे हैं। अब मैंने चावल को लेबल किया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ गर्म पानी। चावल को मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा दें और इसे लो फ्लेम पर कुक कर लें। तो यहाँ पर एक तरफ़ मेरा Jeera rice बन रहा है और एक तरफ़ Rajma. Rajma में जो है वो लास्ट सीटी कंप्लीट हो गया था तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। इधर चावल को भी एक बार मैंने मिक्स किया है, चावल भी बनकर तैयार है और गार्निश किया है थोड़ी सी फ्रेश धनिया पत्ती से। मिक्स करने के बाद चावल को कवर कर दे और इसे मैं गैस से उतार कर नीचे रख दे रही हूँ ताकि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो स्टॉप हो जाए। चावल भी काफ़ी खिले खिले बने थे। इधर प्रेशर कुकर को उतार के मैंने नीचे रखा है और एक बार जब प्रेशर रिलीज़ हो गया, मैं ढक्कन खोलकर आपको दिखा रही हूँ। काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही थी Rajma से और Rajma भी काफ़ी सॉफ्ट हो गया था। तो मैंने यहाँ पर मिक्स करने के बाद थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ती ऐड किया है, इससे Rajma में काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। ढक्कन लगा दे, अब मैं आपको प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ। तो इस प्लेट में जाएगा पापड़ भी। तो पापड़ को मैं इस तरह से तेल में तलकर तैयार की हूँ। फाइनली आपको वेज थाली बनाकर दिखा रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने अपने थाली में रखा है Jeera rice.
Rajma और Jeera rice के साथ मैंने मिक्स वेज भी बनाई थी, जिसकी रेसिपी मैं आप लोग के साथ बाद में शेयर करूँगी। अब प्लेट में मैंने डाला है Rajma और थोड़ा सा गार्निश किया है फ्रेश धनिया पत्ती से। यदि मिक्स वेज की रेसिपी मैं इस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करती तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में रखा है मिक्स वेज, साथ में रखा है प्याज लच्छे में और साथ में है नींबू और पापड़। तो ये हमारा आज वेज थाली बिल्कुल बनकर तैयार है, जिसमें है rajma, jeera rice, mix veg, salad और पापड़। तो ये सिंपल सी वेज थाली मैंने बनाई थी अपने एनिवर्सरी वाले दिन। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। मेरी कोशिश रहती है कि मैं आप लोग के साथ एक हेल्दी और आसान सी रेसिपी शेयर करूँ। चलिए मिलती हूँ एक और नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।